Hello friends, welcome to my channel Excellent Coaching. Condition taste aversion के बारे में बात करेंगे, जो हमने लास्ट टाइम डॉक्टर गार्शिया का जो एक्सपेरिमेंट डिस्कस किया था, उसमें उन्होंने एक कंडीशन फाइंड आउट की थी जिसको बोलते हैं condition taste aversion. A learned aversion to a particular food based on feelings of illness following its ingestion. मतलब कि कोई चीज़, कोई फूड, ऐसी चीज़ आप खाओ जिसके बाद, जिसके खाने के कुछ टाइम बाद आपको, आप बीमार पड़ जाते हो, तो उससे आपको एवर्जन हो जाता है। एवर्जन मतलब आप उसको अवॉइड करना शुरू कर देते हो। Condition taste aversions are important for survival because they inhibit the repeated ingestion of dangerous and toxic substances in animals natural environment. तो कंडीशन टेस्ट अवर्जन क्यों इतना जल्दी होता है ऑर्गेनिजम्स के अंदर? क्योंकि वो उनके सर्वाइवल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि वो चीज़ वो बार बार ना खाएं जो उनके लिए डेंजरस या टॉक्सिक हो सकती है, जिसकी वजह से वो बार बार बीमार पड़ सकते हैं। Surveys show that food और beverage aversions are very common among humans. तो सर्वे से ये पता चला है कि फूड और बेवरेज का जो अवर्जन है ना, वो बहुत कॉमन है ह्यूमन बींग्स के अंदर। और such aversions are usually unusually strong and can occur despite our thoughts about the actual cause for our illness. अब ये जो एवर्जन्स हो जाते हैं हमारे अंदर के, हम उस फूड को अवॉइड करना शुरू कर देते हैं, वो बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं। बहुत स्ट्रॉन्ग मतलब एक बार हम कोई चीज़ खाया और उस दिन हम बीमार हो गए तो हम वो पूरा लाइफ टाइम तक उस चीज़ को अवॉइड करते हैं। और जबकि हमें ये पता होता है कि उस दिन हमने कुछ और भी चीज़ें खाई थी, हो सकता है वो, वो कुछ और रीज़न हो हमारे बीमार होने का, या फिर वो फूड की बजाय वो फूड जहाँ से आया या जहाँ पे बना या जिस तरीके से पैक हुआ, कोई भी बीच में अनहाइजीनिक कंडीशन हो सकती है जिस वजह से हम बीमार पड़े। ज़रूरी नहीं है फूड इटसेल्फ हमें बीमार कर रहा हो, बहुत सारे लॉजिकल रीजंस हो सकते हैं बीमार होने के, लेकिन फिर भी हम उस फूड को अवॉइड करना शुरू कर देते हैं। तो ये एक चीज़ बहुत अनयूजुअल सी थी जो ये चीज़ पता चली। जैसे एग्जाम्पल है कि many people report that even though they are convinced that a particular food और beverage was not the cause of illness, they continue to experience a taste aversion. अब जैसे आपने अपने फ्रेंड्स के ग्रुप में आप सबने कोई ड्रिंक पी, कोई कोल्ड ड्रिंक पी, और आप, आप सब में से सारे लोग थे, उन सबको कुछ नहीं हुआ, सिर्फ आप बीमार हो गए पी के, तो ये तो पता चल ही जाता है कि उस ड्रिंक में या कोल्ड ड्रिंक में कुछ भी नहीं था जो आपने पिया था, क्योंकि अगर उसमें कुछ होता तो सब बीमार पड़ने चाहिए थे, लेकिन सिर्फ आप ही बीमार हुए। दैट मीन्स आपकी बॉडी के अंदर कुछ ऐसा मैकेनिज्म हो गया, या फिर आपने उससे पहले कुछ लिया था ऐसा, या आपने घर जाके उसके बाद कुछ ऐसा खाया जिसकी वजह से आप बीमार पड़े। तो ये आपको पता चल जाता है कि उस पर्टिकुलर खाने में ऐसा कुछ नहीं था, आपके खुद के साथ कुछ ऐसा एक्सपीरियंस हुआ जिसकी वजह से आप बीमार हुए हो, लेकिन फिर भी आप उस चीज़ को खाना छोड़ देते हो।
The way in which those powerful associations are formed differ from the most classical conditioning in several important respects. तो ये सारी चीज़ों से डॉक्टर गार्शिया के जो एक्सपेरिमेंट हुआ था उसके बाद बहुत सारी ऐसी चीज़ें पता चली कि नॉर्मली जो पैवलोव ने क्लासिकल कंडीशनिंग के बारे में जो चीज़ें बोली थी, जो सब लोग मानते थे, उससे काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी सारी चीज़ें अलग भी हो सकती हैं। जैसे कि क्या क्या था, पहली चीज़ ये थी कि सिंगल पेयरिंग से भी कंडीशनिंग हो सकती है। जैसे आप एक ही बार खा के वो चीज़ अगली बार कभी नहीं खाते हो, तो एक ही बार आपने पेयरिंग करी ना सी एस और यू सी एस की, मतलब जो आपका कंडीशन स्टिमुलस था जो आपने खाया और अनकंडीशन रिस्पॉन्स था, लेकिन एक ही बार आपको एक ही बार पेयरिंग करनी पड़ी। ऐसा तो नहीं है कि बार बार आपने दो तीन बार खाया, दो तीन बार आप बीमार हो के आपने देखा तब आपने छोड़ा। आपने एक ही बार खाया, एक ही बार में आपकी कंडीशनिंग हो गई कि वो दोबारा नहीं खाना। तो मतलब सिंगल पेयरिंग से कंडीशनिंग भी हो सकती है, जिसको वन ट्रायल Learning बोलते हैं। पहली चीज़ तो ये डिफरेंट थी, क्योंकि पैवलोव ने ये बोला था कि आपको बहुत बारी पेयरिंग करनी पड़ती है तब जाके वो चीज़ लर्न हो पाती है। दूसरी चीज़ क्या थी कि condition taste aversion have been reported when the condition stimulus was present hours before the occurrence of the uncondition. मतलब जैसे आप बीमार पड़े लेकिन आपने उससे कई घंटों पहले कोई चीज़ खाई थी, तो भी आपको एक कंडीशनिंग हो जाती है कि वो चीज़ खाने की वजह से बीमार पड़े हो। पैवलोव ने ये बोला था कि पाँच सेकंड से ज़्यादा का गैप नहीं होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे तो ये देखा गया कि बहुत घंटों पहले भी कोई चीज़ खाई हुई है तो भी Taste Aversion डेवलप हो गया। तो एक ये भी चीज़ डिफरेंट मिली। और तीसरा ये था कि most instances of conditioning require a C S U C S interval of not more than a few seconds. Finally condition taste aversion are extremely resistant to extinction. ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट थी। जैसे पैवलोव ने कहा था कि बाद में अगर आप दोनों स्टिमुलस को एक साथ पेयर नहीं भी कर, नहीं करोगे तो वो कंडीशनिंग ख़त्म हो जाएगी। जैसे कि उन्होंने बाद में बेल बजाने के बाद खाना देना बंद कर दिया था डॉग को, तो बेल की आवाज़ सुन के धीरे धीरे डॉग ने सेलिवेट करना भी बंद कर दिया था। लेकिन फूड के केस में ऐसा नहीं होता। फूड का जो एवर्जन होता है हमारा Taste Aversion, ये एक्सटिंक्ट नहीं होता है बहुत आसानी से, बहुत रेजिस्टेंट टू एक्सटिंक्शन होता है। हम ये चीज़ बहुत कम भूलते हैं, लाइफ टाइम हमें वो चीज़ याद रहती है। मतलब आप दोबारा फिर से कभी लाइफ में वो चीज़ खाना खाने से डरते हो जिसकी वजह से आप जिस दिन आप कभी बीमार पड़े हो, जिस दिन आपने वो चीज़ पहली बार खाई थी। तो ये एक्सटिंक्शन नहीं होती है इस चीज़ की। तो ये बिल्कुल ही तीनों चीज़ें ऑपोजिट मिली थी, जो नॉर्मल कंडीशनिंग, जो पैवलोव की कंडीशनिंग के प्रिंसिपल्स थे, उससे बिल्कुल ही ये तीनों चीज़ें बहुत ऑपोजिट मिली थी।
Conditioned taste aversion create serious problems for some people. अब इसकी वजह से कुछ लोगों के साथ बहुत प्रॉब्लम भी होती है, जैसे radiation and chemotherapy use to treat cancer often cause nausea और vomiting as a side effect. जिन लोगों को कैंसर होता है, जिनकी कीमोथेरेपी हो रही होती है, उनको उनको कीमोथेरेपी कैसे होती है? रेडिएशन यूज़ की जाती है, कुछ टाइप, किसी टाइप की रेडिएशन होती है जिससे उनकी कीमोथेरेपी की जाती है। अब उस रेडिएशन का साइड इफेक्ट क्या होता है कि उनको वॉमिटिंग आती है बहुत ज़्यादा और नोजिया जैसे उल्टी जैसी फीलिंग आती है। अब क्या होता है कि जैसे वो लोग खाना खा के आए, फिर खाना खाया सुबह उन्होंने, उसके बाद वो अपना इलाज कराने के लिए हॉस्पिटल में आए, उनका कीमोथेरेपी हुआ, उसके बाद उनको वॉमिटिंग आना शुरू हो जाती है। तो उनके अंदर ये Taste Aversion डेवलप हो जाता है कि जो वो खा रहे हैं उसकी वजह से उनको वॉमिटिंग हो रही है। तो वो खाना छोड़ देते हैं, धीरे धीरे खाना कम कर देते हैं, खाना अवॉइड करना शुरू कर देते हैं, इसलिए वो और ज़्यादा वीक होना शुरू हो जाते हैं। तो कैंसर पेशेंट में acquire taste aversion to food ingested before therapy session. तो थेरेपी से पहले अगर वो खाना खाते हैं और उनको बाद में वॉमिटिंग आती है तो वो जो खाना है उससे उनको Taste Aversion होना शुरू हो जाता है। तो इससे बचने के लिए कुछ चीज़ें सजेस्ट की हैं जिसको वो कर सकते हैं कि उनको ऐसा ना लगे कि उनके खाने की वजह से उनको वॉमिटिंग हो रही है। तो ये लिखा हुआ है क्या कर सकते हैं, जैसे patient receiving chemotherapy should arrange their meals schedule to uh, should arrange their meal schedule to decrease chances of establishing association between ingestion of the food and illness. मतलब वो अपने खाने का जो शेड्यूल है वो इस तरीके से रखें कि उनकी जो कीमोथेरेपी का सेशन है उसके साथ उसकी कोई एसोसिएशन ना बने। मतलब यहाँ से उससे बहुत पहले खाएं या उसके बाद में खाएं, मतलब उसके साथ नहीं होना चाहिए, उसके थोड़ा सा पहले या थोड़ा सा बाद में, उसके साथ एसोसिएटेड नहीं होना चाहिए। शेड्यूल ऐसा होना चाहिए कि जब सेशन के लिए आप जा रहे हो तो उससे आपको काफ़ी देर पहले ही खा लेना, ताकि ये चीज़ बार बार माइंड में ना आए कि जो खाया है उसकी वजह से वॉमिटिंग हो रही है। The interval between their meal and chemotherapy should be long. तो जो उनका खाना खाने और कीमोथेरेपी के बीच का गैप है, इंटरवल है, वो बहुत लंबा होना चाहिए। Second, patient should eat similar food. और उस टाइम पे जब आपकी कीमोथेरेपी चल रही है उस टाइम सिमिलर फूड खाओ जिसका आपको पता है कि जो आपको डाइजेस्ट हो जाता है। कुछ नया और अनयूजुअल मत खाओ, क्योंकि कुछ नया खाते हैं फिर उनको वॉमिटिंग होती है तो उन्हें लगता है वो खाने से हुआ है। तो कुछ नया ट्राई मत करो, अनयूजुअल मत खाओ जिसका आपको हो सकता है कि आपका Taste Aversion बन जाए। कुछ वो सिमिलर खाओ जो ऑलरेडी खाते हो, जिसका आपको पता है कि इससे कुछ नहीं होता, और फिर वॉमिटिंग आएगी भी तो ये ऐसा नहीं लगेगा कि खाने की वजह से आई है, फिर वो पता चल जाएगा कि अच्छा थेरेपी हुई है इसलिए हो रही है वॉमिटिंग, ठीक है। और तीसरी चीज़ ये बोली गई है कि condition response related to the intensity of the condition stimulus. कि जो खा रहे हो ना उसकी इंटेंसिटी स्ट्रॉन्ग नहीं होनी चाहिए। दैट मीन्स कम खाना है मतलब कि कम कम मतलब कि ये नहीं है कि आपने खाना बहुत कम खाना, मतलब कि ज़्यादा स्पाइसी वाला या स्ट्रॉन्ग फ्लेवर्ड वाला नहीं खाना। ब्लैंड फूड खाओ, जितना कम उसकी इंटेंसिटी होगी उतना कम आप उससे उसको रिलेट करोगे अपने कंडीशन को। तो ये चीज़ें हैं जो कर सकते हैं वो लोग जो कीमोथेरेपी सेशन अटेंड करते हैं, क्योंकि फिर वो अदरवाइज़ अपने फूड के साथ उनको Taste Aversion हो जाता है और वो अपने फूड को खाना बंद कर देते हैं। Our knowledge regarding taste aversion has also been used to help Western ranchers reduce the loss of their livestock. यही चीज़ जो नॉलेज है Taste Aversion की, इसको एक तरीके से और यूज़ किया गया है। जैसे रैंचर्स मीन्स वो लोग होते हैं ना जो लाइव स्टॉक रखते हैं, जैसे वो जो अपने उनके अपने उसमें भेड़ वगैरह पालते हैं जो लोग, उन्होंने भी इस चीज़ का बहुत यूज़ किया है क्योंकि उनकी भेड़ों को क्या वुल्फ्स खा जाते थे, जंगलों में रखते हैं जैसे किसी एक जगह पे पर्टिकुलर एरिया में, तो वहाँ पे वुल्फ्स या कोयोटेज होते हैं वो उनकी भेड़ों को खा जाते थे। तो उन रैंचर्स ने कैसे यूज़ किया Taste Aversion का, उन्होंने जैसे वुल्फ खाने के लिए आते हैं जब कैटल को, तो वहाँ पे ऐसा एक लाइव स्टॉक या कोई ऐसा मीट रख दिया है जिसके ऊपर उन्होंने एक पर्टिकुलर वो लगा दिया केमिकल, जैसे लिथियम क्लोराइड। अब वो क्या हुआ, जब उन्होंने वुल्फ ने उसको खाया तो उसके बाद उनकी तबीयत ख़राब होना शुरू हो गई वुल्फ्स की, तो इससे उनका Taste Aversion डेवलप हो गया। उन्होंने उसके बाद दोबारा कभी आके उनकी लाइव स्टॉक को खाने की कोशिश नहीं की। तो इस तरीके से भी यूज़ किया जा सकता है अपनी कैटल को और अपनी शीप को बचाने के लिए, जिससे ना तो उनको प्रिडेटर्स को मारना पड़ा, मतलब जो वुल्फ्स थे उन लोगों को मारना भी नहीं पड़ा, सिर्फ एक केमिकल लगा दिया उन्होंने एक पर्टिकुलर मीट के ऊपर, जब वुल्फ्स ने वो मीट खाया उनकी तबीयत ख़राब हो गई, तो अगली बार उन्होंने उसको आके खाने की कोशिश नहीं की। तो ये इसका मतलब यहाँ से ये पता चलता है कि ह्यूमंस के साथ साथ हर ऑर्गेनिज्म में Taste Aversion बहुत जल्दी डेवलप हो जाता है, और ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट कंडीशनिंग है जिसको हम देखते हैं कि बहुत जल्दी डेवलप हो जाती है हम सबके अंदर। आगे चलते हैं क्लासिकल कंडीशनिंग कॉग्निटिव पर्सपेक्टिव पे। तो यहाँ पे पैवलॉव ने कुछ एक्सपेरिमेंट जो किया था क्लासिकल कंडीशनिंग का, उसमें एक चीज़ और नोट की थी। A dog was conditioned to the ticking of a metronome which had been previously paired with the presentation of food. तो पैवलॉव ने क्या किया था, एक मीट्रोनॉम यानी कि एक बेल से कंडीशनिंग करी थी डॉग की, क्योंकि उस बेल बजने के बाद उसको फूड प्रेजेंट किया जाता था। तो उन्हें बाद में कंडीशनिंग हो गई थी डॉग की कि वो बेल की आवाज़ सुन के ये फूड आने की एक्सपेक्टेशन रखता था, तो उसके मुंह में सलाइवा आ जाता था। तो खाली बेल की, चाहे फूड आए ना आए, बेल बजने से ही उसके मुंह में सलाइवा आना शुरू हो जाता था।
फिर कुछ टाइम बाद पावलोव ने ये नोट किया कि जब बेल बजना बंद हो गई थी कुछ टाइम के लिए, the, uh, when the metronome was turned off, the dog sat in front of the machine and proceeded to whine and beg. तो डॉग क्या करता था, उस मशीन के सामने बैठ जाता था और, अ, मतलब एक तरीके से वेट करता था कि कब ये दोबारा से आवाज़ करेगा। क्यों? क्योंकि उसकी कंडीशनिंग ये हो गई थी कि बेल बजेगी तो मुझे खाना मिलेगा। तो ये एक बहुत अजीब सी चीज़ ने नोट की पावलोव ने कि वो बेल के सामने बैठ के उसको एक तरीके से बेग कर रहा है और उसको वेट कर रहा है कि वो बजे ताकि उसको खाना मिले। So if conditioning involves only the development of an association between conditioned and unconditioned stimuli, then the dog should have responded only when the conditioned stimulus was presented. तो क्वेश्चन यहाँ पे ये आ रहा था कि अगर उसको ये लगता है कि बेल बजने के बाद खाना आएगा तो उसको खाली तभी रिस्पॉन्ड करना चाहिए था जब बेल बजने के बाद खाना आए। तो उसने खाना आने से पहले ही जब बेल बजना बंद होगी तो वो उसको देख के क्यों रिस्पॉन्ड करता था, उसको देख के क्यों वेट करता था कि खाना आए। The fact that the dog appeared to beg for the ticking sound suggests that classical conditioning involves more than just a simple association. तो यहाँ पे अब ये बोल रहे हैं कि इसका मतलब ये बहुत सिंपल एक एसोसिएशन नहीं है कि आपने बेल बजाई खाना प्रेजेंट किया तो डॉग को बस, अ, ये रिस्पॉन्स करना आ गया कि बेल बजेगी तो खाना मिलेगा। इससे कहीं ज़्यादा कुछ इसमें इन्वॉल्व है और बहुत अलग तरीके की Learning भी इसमें होती है, कुछ और प्रोसेस भी इन्वॉल्व होते हैं जिसको इन्होंने नाम दिया कॉग्निटिव पर्सपेक्टिव। तो वो कॉग्निटिव पर्सपेक्टिव क्या था जो इसमें इन्वॉल्व हुआ था, तो इसमें देखते हैं आगे। Regular pairing of a conditioned stimulus with an unconditioned stimulus provides subject with valuable predictive information. कि अगर हम रेगुलरली पेयर करें किसी कंडीशन स्टिमुलस को अनकंडीशन स्टिमुलस के साथ, तो कंडीशन स्टिमुलस इस केस में क्या हो गया, बेल, और अनकंडीशन स्टिमुलस क्या हो गया, फूड। तो उससे क्या होता है, जो सब्जेक्ट होता है, सब्जेक्ट यानी कि जो, अ, यहाँ पे इस केस में डॉग है, तो जो सब्जेक्ट है इस केस में यानी कि जो डॉग है वो एक तरीके से, अ, वो प्रिडिक्ट करने लग जाता है कि जो बेल बजी है उसके बाद खाना आएगा। तो एक प्रिडिक्टिव इंफॉर्मेशन देता है, प्रिडिक्टिव इंफॉर्मेशन मिलती है उसको। प्रिडिक्टिव मतलब वो ये चीज़ पहले से सोचने लग जाता है कि बेल बजी है उसके बाद खाना मिलेगा, तो यानी कि बेल बजना ज़रूरी है। तो एक प्रिडिक्टिव इंफॉर्मेशन मिलनी शुरू हो जाती है। It indicates whenever a conditioned stimulus is presented and unconditioned stimulus will shortly follow. तो वो ये प्रेडिक्ट करता है कि पहला वाला जो स्टिमुलस आया है उसके बाद दूसरा वाला भी आएगा, ठीक है। Thus and condition, conditioning proceed, subject acquire expectation. तो मेन चीज़ इसमें क्या है कि सब्जेक्ट को एक्सपेक्टेशन होनी शुरू हो जाती है। तो यहाँ पे डॉग को एक्सपेक्टेशन होनी शुरू हो गई कि जब बेल बजेगा तो फूड आएगा, तो इसलिए वो बेल के सामने बैठ के वेट करता था कि वो जल्दी से साउंड आए उसमें से ताकि मुझे खाना मिले।
So in this context, dog's behavior is easy to understand. During conditioning, the dog learned that ticking of the metronome signaled the delivery of the food. Then without any warning, this fickle machine stopped working. Obviously, something had to be done to get it started, so the dog acted on his expectancies. तो फाइनली यही था कि जब वो बंद हो गई बजना तो डॉग उसके सामने बैठ के वाइन करता था, बैक करता था, मतलब वेट करता था कि वो कब बजना दोबारा शुरू हो। तो ये कॉग्निटिव प्रोसेस जो इसमें इन्वॉल्व था, द आइडिया ऑफ एक्सपेक्टेशन, मतलब जो एक्सपेक्टेशन जो था वो कॉग्निटिव प्रोसेस था, expectation which plays a role in classical conditioning. तो ये जो कहते हैं कि जो हमारे जो एक्सपेक्टेशन का जो ये इसके साथ आ जाता है स्टिमुलस के साथ कि हम एक्सपेक्ट करने लग जाते हैं, तो वो चीज़ कॉग्निटिव प्रोसेस है जो काम करता है कंडीशनिंग में। So conditioning fails to occur when unconditioned and conditioned stimulus paired in random manner, random manner. तो ये कैसे इनको ये चीज़ पता चली कि उसी की वजह से कंडीशनिंग हुई है? क्योंकि अगर वो दोनों आपस में एक साथ पेयर नहीं करोगे, अगर बेल बजने के बाद फूड नहीं आएगा तो कंडीशनिंग नहीं होगी। फिर चाहे बेल कितनी देर भी बजती रहे उसको डॉग को उस बेल से कोई लेना देना नहीं है, वो तो बेल के साथ एक्सपेक्ट कर रहा है खाना आने का, इसलिए कंडीशनिंग हुई है। तो पहली चीज़ तो ये प्रूफ करती है कि कंडीशनिंग फेल हो जाती है अगर आप दोनों स्टिमुलस को एक दूसरे के साथ पेयर नहीं करते हो। इसका मतलब कंडीशन स्टिमुलस के साथ कोई एक्सपेक्टेशन डेवलप नहीं हो रही है सब्जेक्ट की, तो वो कोई कंडीशनिंग नहीं होगी उस केस में। सेकेंड ये है कि cognitive thesis is supported by phenomena known as blocking. और एक प्रोसेस और होता है जो इस चीज़ को प्रूफ करता है कि ब्लॉकिंग हो जाती है। ब्लॉकिंग क्या होती है कि अगर आपने ऑलरेडी बेल के साथ उसकी कंडीशनिंग कर दी है तो आप उसके अलावा कोई और स्टिमुलस देते रहोगे, वो उससे कंडीशन नहीं होगा, वो बेल से ही कंडीशनिंग होगी। The fact that conditioning to one stimulus may be prevented by previous conditioning to another stimulus. अब जैसे सपोज हमने क्या किया था, बेल बजाई थी, उसके बाद फूड प्रेजेंट किया था डॉग को, तो उससे उसको कंडीशनिंग हो गई थी कि बेल बजने के बाद मुझे खाना मिलेगा, तो वो सेलिवेट करता था, उसके मुंह में सलाइवा आता था। तो बेल से उसको कंडीशनिंग हो गई कि इससे मुझे खाना मिलेगा, तो बेल बजती थी तो भी उसके मुंह में सलाइवा आता था, ठीक है। लेकिन अगर आप इन दोनों की पेयरिंग नहीं करोगे तो कितनी बार भी बेल बजा लो उस डॉग के मुंह में सलाइवा नहीं आएगा, कंडीशनिंग नहीं होगी। तो पहली चीज़ तो ये थी। दूसरी चीज़ ये बोल रहे हैं कि ब्लॉकिंग हो गई थी। ब्लॉकिंग का क्या मतलब कि आपने एक बार उसको ये चीज़ सिखा दी कि बेल बजने के बाद ही खाना आएगा, तो आप बेल के अलावा अगर लाइट जलाओगे तो वो सेलिब्रेट नहीं करेगा, क्योंकि उसको पता है कि बेल के बाद ही मिलेगा, लाइट से नहीं मिलेगा। या फिर आप कोई और चीज़ का, सपोज बेल बजने से पहले आप क्लैपिंग कर रहे हो तो भी वो सेलिब्रेट नहीं करेगा, क्योंकि उसके अंदर ब्लॉकिंग हो जाएगी किसी एक चीज़ को लेकर कि सिर्फ बेल ही ऐसा स्टिमुलस है जो मुझे खाना दे सकता है, बाकी कोई चीज़ ऐसी नहीं है जिससे मुझे खाना मिलेगा।
तो ये दोनों ही प्रोसेसेस ये प्रूव करते हैं कि कॉग्निटिव प्रोसेस जो एक्सपेक्टेशन का प्रोसेस है वो बहुत ज़्यादा काम करता है कंडीशनिंग में। तो इस तरीके से इन्होंने कॉग्निटिव प्रोसेस को प्रूव किया था कि एक कॉग्निटिव प्रोसेस भी इन्वॉल्व होता है कंडीशनिंग के अंदर। If classical conditioning occurs in an automatic manner as a result of repeated pairing of conditioned stimulus with unconditioned stimulus, then light too should become a conditioned stimulus. क्योंकि अगर ऐसा नहीं है तो अगर आप लाइट जला रहे हो तो लाइट के साथ भी तो उसको कंडीशन होना चाहिए, अगर आप क्लैप कर रहे हो तो क्लैप के साथ भी कंडीशन होना चाहिए। लेकिन अगर उसकी कंडीशनिंग आपने बेल के साथ कर रखी है तो वो लाइट और क्लैप या कोई और चीज़ के साथ कंडीशन नहीं होगा जब तक वो चीज़ उसकी ख़त्म ना हो जाए तब तक। So these findings suggest that classical conditioning involves much more than the formation of simple association between specific stimuli. तो यही फाइंडिंग्स थी जो ये प्रूफ कर रहा था कि इसके अंदर बहुत सारे कॉग्निटिव प्रोसेसेस भी इन्वॉल्व होते हैं, सिर्फ दो स्टिमुलस को एक साथ पेयर करने से नहीं होता, बहुत सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। वन uh, थ्योरी, एक एग्जांपल इन्होंने दिया हुआ है, one theory of stimulus generalization suggest that memory and other cognitive process play an important role. अब हमने जनरलाइजेशन के बारे में भी बात की थी, तो ये भी एक चीज़ है जो ये प्रूफ करती है कि मेमोरी भी इन्वॉल्व होती है। मेमोरी किस में आती है? हमारे कॉग्निटिव फंक्शन में आती है, और मेमोरी का भी कंडीशनिंग में बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। वो कैसे? क्योंकि जब हम जनरलाइज कर देते हैं किसी रिस्पॉन्स के साथ, किसी स्टिमुलाई को जनरलाइज करना शुरू कर देते हैं, दैट मीन्स हमें स्टिमुलाई के बारे में कुछ चीज़ याद है। जैसे सपोज उस डॉग को पता है कि बेल की आवाज़ के बाद खाना आएगा, तो उसको बेल की आवाज़ याद है। अब वो चाहे डोर बेल की आवाज़ हो, चाहे वो किसी और बेल की आवाज़ हो, वो उसको उसको सुन के सेलिब्रेट कर रहा है। तो दैट मीन उसके माइंड में एक मेमोरी में ये चीज़ बैठ गई है कि ये बेल की आवाज़ है जिसकी वजह से खाना मिलता है। तो वहाँ पे मेमोरी का भी एक रोल दिखा रहे हैं यहाँ पे कि उसने मेमोराइज कर लिया है इस चीज़ को, तो वो जब भी कोई बेल की आवाज़ सुनेगा तो उसे लगेगा कि खाना मिलेगा। तो मेमोरी का भी यहाँ पे काम है। So during conditioning, organisms form a representation in memory of the stimuli that preceded the unconditioned stimulus. When they then encounter different stimuli at later time, they compare these with the information stored in the memory. तो जब कोई और आवाज़ भी वो सुनेगा तो वो पहले से जो उसकी मेमोरी में आवाज़ स्टोर्ड है बेल की, उसके साथ उसको कंपेयर करेगा और उसको लगेगा सेम है, तो वो रिस्पॉन्ड करेगा। तो ये जो थे, ये कॉग्निटिव प्रोसेस जो है इसको डिस्कस किया हुआ है यहाँ पे कि कैसे कॉग्निटिव प्रोसेसेस इन्वॉल्व होते हैं कंडीशनिंग के अंदर। तो इसके आगे जो टॉपिक है अब हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे classical conditioning turning principles into action, जिसमें हम ये बात करेंगे कि कंडीशनिंग से हम फोबियाज को कैसे ट्रीट कर सकते हैं, जो लिटिल एल्बर्ट का जो एक्सपेरिमेंट था जो डॉक्टर वॉटसन ने किया था। तो इसको नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते हैं। Thanks for watching.